हाय, आज हम कढ़ी बनाने जा रहे हैं। हम ये कढ़ी बनाएँगे लेकिन बिना पकौड़ों के। हम ये पकोड़े वाली कढ़ी ही बिना पकौड़े बनाए हुए ही बनाएँगे। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि पकोड़े वाली कढ़ी बिना पकोड़े बनाए कैसे बनाते हैं। तो उसके लिए हम एक बर्तन लेंगे। इसमें हम अपना चार चम्मच बेसन डाल देंगे। मैंने चार चम्मच बेसन लिया है। आप इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं। कम बनानी है तो आप बेसन कम ले सकते हैं, कढ़ी ज़्यादा है तो आप बेसन ज़्यादा ले सकते हैं। मैं अब इसमें इसके बेसन के हिसाब से स्वाद अनुसार नमक डाल दूँगी। एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च डाल दूँगी कुटी हुई और एक पिंच हल्दी डाल देंगे। अब इसमें मैं दो चम्मच तेल डालूँगी। ये मेरा उबला हुआ तेल है जो ठंडा करके रख देते हैं। ये मैंने दो चम्मच तेल डाल दिया है। अब इसमें एक चम्मच दही डाल दूँगी। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसको मिक्स कर लूँगी। पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा डालना है, जिससे कि हमारा बेसन घुल जाए बस। ये देखिए, मैं इस तरह से डालूँगी। बेसन में कुछ गांठें होती हैं तो उसे हम अच्छे से इस तरह से तोड़ के अच्छे से मिक्स करेंगे। हम जितना अच्छा बेसन मिक्स करेंगे, उतने ही अच्छे हमारे पकोड़े बनेंगे। एक बात का ध्यान और रखना है कि आप बेसन में तेल और दही ज़रूर डालें। अगर आप बेसन में तेल और दही डालेंगे तभी हमारे पकोड़े नरम होंगे, नहीं तो हमारे पकोड़े टाइट हो जाएँगे। और खाने में टाइट पकोड़े अच्छे नहीं लगते कढ़ी में। तो कढ़ी में आप तेल और दही ज़रूर डालिए जब पकोड़े बना रहे हैं तब। और जितनी अच्छे से आप ये इसको चला के अच्छे से मिक्स करेंगे, उतने ही अच्छे हमारे पकोड़े बनेंगे। ये देखो, हमने इस तरह का बैटर बनाना, बहुत पतला बैटर नहीं बनाना, इस तरह से बनना चाहिए। तो अब हम चलते हैं। अब हमने ये अपनी मिक्सी ली है, इसमें हम अपनी एक कटोरी दही डाल दी है। अब हम इसी कटोरी से दो गिलास पानी डाल देंगे इसमें। आप पानी भी अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं, आपको कितनी कढ़ी बनानी है उतना ही डाल लेती है। मैंने जितनी कढ़ी बनानी मैंने उसके हिसाब से दो गिलास पानी डाल दिया है। अब इसमें मैं दो चम्मच बेसन डाल दूँगी। जब हम दही की लस्सी बनाएँगे तो हमारे मसाले भी साथ ही साथ मिक्स हो जाएँगे। एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया है। आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे। अब आधा चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेते हैं। अब जब हमारी छाछ बनेगी तो हमारा बेसन भी घुल जाएगा। अगर आपके पास मिक्सी नहीं है तो आप किसी बर्तन में भी अपना ये छाछ बना सकते हैं। छाछ बनाने के लिए जो आपके पास मथनी होती है उससे आप अपने अच्छे से फेंट सकते हैं अपनी दही को। लेकिन दही जितनी अच्छी फटेगी, ये मथनी है इससे फेंट सकते हो दही को, जितनी अच्छी फटेगी दही कढ़ी उतनी ही अच्छी बनेगी।
अब हमने ये अपनी कढ़ाई ले ली है, इसमें तेल डाल दिया दो चम्मच। तो हम कढ़ाई इसी तरह से थोड़े चौड़े मुंह की लेंगे। तो इसमें हमने आधा चम्मच जीरा डाल दिया है, आधा चम्मच साबुत धनिया डाल दिया है, आधा चम्मच मेथी दाना डाल देंगे और एक चौथाई चम्मच अजवाइन डाल देंगे। जब भी हम कोई बेसन की चीज़ बनाते हैं तो उसमें अजवाइन ज़रूर डालें। और अब एक पिंच हींग डाल देंगे। अब हम सबको मिक्स कर देते हैं एक बार। अब हमने सबको मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें एक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। आप ध्यान से देखेंगे कि हमने प्याज थोड़ा बड़ा बड़ा काटा है, छोटा प्याज नहीं काटना, पतले पतले स्लाइस में बड़ा काटना है। और अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप इसमें से प्याज और लहसुन हटा सकते हैं। आप बिना प्याज और लहसुन की भी बना सकते हैं, कढ़ी बहुत अच्छी बनती है। अब इसमें मैं एक चम्मच कटा हुआ लहसुन डाल दूंगी, एक चम्मच कटी हुई अदरक डाल दूंगी, एक चम्मच कटी हुई हरी मिर्च डाल दूंगी। ये मैंने एक हरी मिर्च काट के रखी है, आप अपने हिसाब से हरी मिर्च भी आप अपने हिसाब से डालिए, आप कितनी हरी मिर्च खाते हैं। मैंने एक हरी मिर्च ली है, उसे ही छोटा छोटा काटा है। अब मैं अपना जो मैंने दही का बैटर बना कर रखा था उसे डाल दूंगी कढ़ी में और इसे लगातार चलाते हुए जब तक चलाऊंगी जब तक कि मेरी कढ़ी में उबाल ना आ जाए। अगर आपने बीच में छोड़ दिया तो कढ़ी फटने का डर रहता है। तो जब तक उबाल आता है आप इसी तरह से इसको धीरे धीरे चलाते रहें। तो ये देखना पाँच मिनट हो गए हैं तो हमारी कढ़ी में अच्छे से उबाल आ गया है। अब हम अपने गैस तेज़ कर देंगे। अब इसमें हम अपने पकोड़े बनाएंगे तो गैस को हम हमेशा तेज़ करेंगे। अब मैंने इसमें नमक डाल दिया है, पहले नहीं डाला था मैंने नमक। अगर आप दही में पहले नमक डालते हैं तो दही फट जाती है। नमक हमेशा तभी डालिए जब कढ़ी में उबाल आने लगे। तो देखिए अच्छे से उबलने लग गई मेरी कढ़ी। अब हम इस तरह से अपने पकोड़े बनाएंगे हाथ की सहायता से। चम्मच से गिराएंगे तो ये मुश्किल हो जाते हैं। तो इसी के जो हमने ये बनाया था बैटर उसी के पकोड़े बना रहे हैं। पकोड़े आप एक ही जगह नहीं डालने हैं, आप इधर थोड़ी थोड़ी जगह रख रख के जहाँ पर पहले डाला वहाँ नहीं डालना, दूसरी जगह डालना है। तो इस तरह से हम अपने पकोड़े डालते जाएंगे। हम अपने पूरे बेसन के पकोड़े डाल देंगे। इसमें जितना बेसन लिया था इसी तरह से डालेंगे, एक के ऊपर एक पकोड़ा नहीं डालेंगे हम। जहाँ हमने पहले डाला था वहाँ नहीं डालेंगे, दूसरी जगह डालते जाएंगे। और इसी तरह से छोटे छोटे पकोड़े, जितने बड़े छोटे आपको चाहिए, मैं छोटे छोटे बना रही हूँ, ना ज़्यादा बड़े ना ज़्यादा छोटे। जब हम बना रहे हैं तो जो पकोड़ा बन जाएगा नीचे वो ऊपर आ जाएगा अपने आप।
जब पकोड़ा ऊपर आने लगे तो आप समझ जाइए कि पकोड़े अच्छे बने हैं। अब आपने बीच बीच में दिख भी रहे हैं, हमारे पकोड़े कुछ ऊपर दिखने लग गए हैं। अब हम इसी तरह से सारे बना लेंगे। तो मैंने ये सारे पकोड़े बेसन के डाल दिए हैं। अब हम थोड़ी देर इसका उबलने का इंतज़ार कर रहे हैं। अब आप ध्यान से देखिए, बीच में नीचे से पकोड़े ऊपर आने लग गए हैं। ये देखिए, सभी पकोड़े हमारे तकरीबन ऊपर आ गए हैं। हम ध्यान से नीचे ले जाकर दिखा रहे हैं आपको। इस तरह से सारे पकोड़े जब ऊपर आ जाए तो हम गैस का फ्लेम कम कर देंगे। ये देखिए, सब पकोड़े ऊपर आ गए हैं तो हम गैस का फ्लेम कम कर देते हैं। अब सब दिख रहे हैं हमें, सारे पकोड़े दिख रहे हैं। तो इस तरह से ये पकोड़े कढ़ी के साथ पकते रहेंगे। ये पकोड़े कभी कच्चे नहीं रहते। ये देखिए, अब ये टूटेंगे भी नहीं। जब ये पकोड़े ऊपर आ जाते हैं तो ये इस तरह से अगर हम चलाते हैं तो ये टूटते भी नहीं हैं और कढ़ी के साथ ये आराम से पक जाते हैं। तो हम हम गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो रखेंगे और एक प्लेट लेंगे, उससे हम अपनी कढ़ी को ढक देंगे और ढककर इसे तकरीबन दस मिनट तक पकने देंगे। तब हमें दस मिनट हो गई है, हमारी कढ़ी भी काफ़ी कम हो गई है और कढ़ी बन के तैयार हो गई है। जब कढ़ी बन के तैयार हो जाए तो इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। ये देखिए हमारी कढ़ी से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। हम इसमें अपना हरा धनिया डाल देंगे। हमने पूरे अच्छे से आपको कढ़ी समझाई है, आप इसे बता बना कर देखिए और आप हमें ज़रूर बताइए कि आपको हमारी कढ़ी की रेसिपी कैसी लगी। आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। ये देखिए पकौड़े वाली कढ़ी है, लेकिन आपको पकौड़े बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। ये बहुत अच्छी बनती है, बना कर देखिए। अब हम इसमें अपना तड़का लगा लेते हैं। इसके लिए हमने अपनी एक चम्मच ली है, उसमें डाल दिया है एक चम्मच देसी घी। इसे अच्छे से गर्म होने देते हैं। जब हम अपनी चम्मच में तड़का लगाते हैं तो अपनी गैस को बंद कर देंगे, नहीं तो तड़के से हमारे जल जाता है। तो इसमें हम साबुत तीन चार लाल मिर्च डाल देंगे। इन्हें भी अच्छे से पकने देते हैं। अब हमने ये फ्रेश कड़ी पत्ता लिया है, जिसे मीठा नीम भी बोलते हैं। अब इसमें हम एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे, उन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे अपने घी में। और अब इस तड़के को हम अपनी कढ़ी के ऊपर डाल देंगे। कढ़ी के ऊपर जब ये तड़का डालते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, देखने में बहुत अच्छी लगती है। ये देखिए, बस इसी तरह से इस तड़के को थोड़ा सा मिक्स कर दीजिए। हमारी कढ़ी बनकर हो गई है तैयार। तो आप हमें ज़रूर बताना कि आपको हमारी कढ़ी कैसी लगी। धन्यवाद।